आज nar bahadur bhandari जयंती के अवसर पर the cord लाया है एक स्पेशल रिपोर्ट। हम बात करेंगे उनके कंट्रीब्यूशंस, कैसे वो सिक्किम के लिए एक महत्वपूर्ण चेहरा बने और भारत के नेपाली भाषी लोगों के लिए वो किस तरह एक इम्पॉर्टेंट फिगर हैं। और हम जिक्र करेंगे उन बातों का जो एन बी भंडारी के बारे में शायद कई लोगों को मालूम नहीं है। सिक्किम के भूतपूर्व मुख्यमंत्री स्वर्गीय nar bahadur bhandari का जन्म पाँच अक्टूबर उन्नीस सौ चालीस को सिक्किम के मालबासे में हुआ था। सोरेंग और नामची में अपनी स्कूली शिक्षा प्राप्त करने के बाद उन्होंने अपनी ग्रेजुएशन दार्जिलिंग गवर्नमेंट कॉलेज से की और एक छात्र के रूप में भी वो शुरुआत से ही स्टूडेंट्स वेलफेयर और विभिन्न सोशल और लिटरेरी एक्टिविटीज से जुड़े रहे। राजनीति में आने से पहले वे एक स्कूल टीचर रहे। उन्होंने सिक्किम गवर्नमेंट सर्विस को अध्यापक के रूप में ज्वाइन किया और Soreng school, Chakung school, Rangli junior high school, Namchi senior secondary school और गैंगटॉक के वेस्ट पॉइंट स्कूल में कार्यरत रहे। उन्नीस सौ चौहत्तर में प्रो डेमोक्रेसी रेवोल्यूशन के दौरान उन्होंने अध्यापक के पद से इस्तीफा दिया और राजनीति में कदम बढ़ाए। Sikkim state was a monarchy before और उस राजतंत्र से मुक्ति दिलाने के सपने को दिखाने में एन बी भंडारी का भी एक अहम योगदान है। कहा जाता है कि एक अध्यापक होने के कारण उनकी राजनीति में ज्यादा रुचि नहीं थी और उन्हें अपने पहले चुनाव में हार का सामना करना पड़ा था, लेकिन पूरे राजनीतिक करियर में सिक्किम की शिक्षा प्रणाली उनके लिए अहम विषय रहा। उनके कार्यकाल में एक साथ चौदह सौ विद्यालयों को पूरे सिक्किम राज्य में स्वीकृति दी गई थी। उनके बारे में हामरो प्रजाशक्ति पत्रिका के जर्नलिस्ट अर्जुन पीयूष ने सिक्किम में शिक्षा को घड़ेरी खन्ने मुख्यमंत्री यानी सिक्किम में शिक्षा की फाउंडेशन रखने वाले मुख्यमंत्री कहकर संबोधित किया है। सिक्किम में अधिकतम सरकारी विद्यालय एन बी भंडारी के कार्यकाल में ही शुरू किए गए हैं। एक राजनेता के राजनीतिक करियर के बारे में चर्चा होना एक आम बात है, लेकिन हम आज आपको बताएंगे कि nar bahadur bhandari का नाम नेपाली भाषा से प्रेम करने वाले, नेपाली भाषा बोलने वाले व्यक्ति के दिल में क्यों बसा है। भारत के नेपाली भाषी समाज में एन बी भंडारी का सबसे बड़ा योगदान नेपाली भाषा को संवैधानिक स्वीकृति दिलाने के अभियान को कारगर करने में रहा है। उनकी पत्नी तत्कालीन सांसद दिल कुमारी भंडारी एवं एन बी भंडारी के द्वारा भारत की ऑफिशियल लैंग्वेजेस की सूची में यानी संविधान की आठवीं अनुसूची में नेपाली भाषा को मान्यता दिलाने के लिए एक मुहिम चलाई गई थी। एक ऐसे वक्त में जब नेपाली भाषा मान्यता के लिए आंदोलन चलाया जा रहा था तो तत्कालीन भारतीय सरकारों ने रुचि नहीं दिखाई थी और उसका विरोध करने के लिए भी कई लोग खड़े हुए थे। और ऐसे कठिन समय में एन बी भंडारी एवं उनकी पत्नी द्वारा विभिन्न पॉलिटिकल पार्टीज और नेताओं को एकजुट किया गया ताकि नेपाली भाषा के पक्ष में एकता बनाई जा सके, जिसके लिए दोनों को भाषा संग्रामी भी कहा जाता है।
इसी दौरान एन बी भंडारी की अध्यक्षता में भारतीय राष्ट्रीय परिषद की भी स्थापना की गई थी। नेपाली भाषा आंदोलन को लेकर the cord की एक डिटेल्ड वीडियो है जिसे आप हमारे यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं और इसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। nar bahadur bhandari को जात बिना को मानछे यानी अ पर्सन विदाउट कास्ट भी कहा जाता है, क्योंकि उन्होंने अपनी बेटियों की शादी विभिन्न समाज के परिवारों में करवाई। उनका मानना था कि इंसान के सिर्फ दो कास्ट होती है, एक स्त्री और एक पुरुष। वे सभी धर्मों की इज्जत करते थे और मंदिर, चर्च, मोनास्ट्रीज, मस्जिद हर जगह जाया करते थे। nar bahadur bhandari को नेपाली भुटिया एवं लेपचा समुदाय के लोगों के बीच भाईचारा स्थापित करने के लिए भी जाना जाता है और उन्होंने सिक्किम में कम्युनल हार्मनी स्थापित करने के लिए नेपाली, भोटे और लेपचा का एकत्रित नारा NEBHOLA को भी एक व्यवहारिक रूप दिया। बेशक उन्हें नेपाली भाषा में उनके अहम किरदार और कंट्रीब्यूशन के लिए याद किया जाता है, लेकिन सिक्किम में उनकी कुछ अहम राजनीतिक उपलब्धियां हैं जिन्हें नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता, जैसे free education from elementary to graduate school, Sikkim निवासियों के लिए तीन से चार किलोमीटर के दायरे में स्कूल की स्थापना, हर घर में पीने के पानी की व्यवस्था, सभी प्रमुख गांव के लिए construction of a network of roads, सभी ग्रामीण क्षेत्रों को इलेक्ट्रिक ग्रिड पर लाना और स्वास्थ्य केंद्रों की स्थापना। एन बी भंडारी को रीडिंग एंड राइटिंग में गहरी रुचि थी और यही उनका एक अहम फैक्टर था कि वो न केवल एक राजनीतिक व्यक्तित्व थे बल्कि साहित्य में भी एक बड़ा नाम रहे। उनके नाम पर कई प्रकाशन हैं जिसमें से कुछ प्रसिद्ध हैं हामरो पुकार यानी our voice, जो कि किसी सिक्किमीज द्वारा संपादित पहली पूर्ण नेपाली पत्रिका थी। इसके अलावा आर मुक्तान और चर्चिल सुब्बा के संयुक्त संपादन में निकाली जाने वाली बाई वीकली आजको सिक्किम और एक टैबलॉइड टीस्टा रंगीत के प्रकाशन के पीछे भी nar bahadur bhandari का एक अहम हाथ था। उन्नीस सौ तिहत्तर में एक नेपाली साहित्यिक पत्रिका अर्चना का भी उन्होंने संपादन किया था और पाइन प्रिंटर्स नामक प्रेस की स्थापना में भी उन्होंने अप्रत्यक्ष रूप से समर्थन दिया था। He has also written टुहरो का विचारहरू यानी थॉट्स ऑफ एन ऑर्फन और उनकी एक उल्लेखनीय साहित्यिक कृति भी है nar bahadur bhandari का केही रचनाहरू यानी few writings of Nar Bahadur Bhandari. एक साहित्यकार और राजनेता के अलावा एन बी भंडारी को खेल में भी रुचि थी और वे फुटबॉल, वॉलीबॉल और बैडमिंटन में दिलचस्पी रखते थे। इसके अलावा वे नेपाली भाषा के अब तक के सर्वश्रेष्ठ वक्ताओं में से एक हैं।
सोलह जुलाई दो हज़ार सत्रह को उनके निधन के पश्चात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शोक व्यक्त करते हुए कहा था कि सिक्किम के विकास की दिशा में nar bahadur bhandari जी के द्वारा किए गए कार्य सदैव याद रखे जाएंगे। दो हज़ार उन्नीस में तत्कालीन सिक्किम के चीफ मिनिस्टर पी एस गोले ने पाँच अक्टूबर यानी nar bahadur bhandari की जन्म जयंती को एक स्टेट हॉलिडे घोषित किया और इस उपलक्ष्य में अटल भंडारी नामक किताब को रिलीज किया गया। ये किताब एन बी भंडारी के सी एम के रूप में योगदान एवं नेपाली भाषा और साहित्य में उनके योगदान पर केंद्रित है। कुल तीन बार मुख्यमंत्री के पद पर रहने वाले स्वर्गीय nar bahadur bhandari सामाजिक एवं राजनीतिक जनप्रिय व्यक्तित्व थे। न केवल वो सामान्य जनता के लिए आगे बढ़ने वाले व्यक्ति थे, बल्कि अपने भाषणों में जनता के अहम मुद्दों को उठाने वाले सरल एवं बहुमुखी प्रतिभा के धनी थे। नेपाली भाषा को राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता दिलाने वाले नेता nar bahadur bhandari अपने महत्वपूर्ण योगदान के लिए भारत के नेपाली भाषियों के लिए हमेशा अमर रहेंगे। आज के युवा नेताओं को स्वर्गीय nar bahadur bhandari के रास्ते का अनुसरण जरूर करना चाहिए और जनता के हित के लिए जिस तरह उन्होंने सोचा था उनसे प्रेरणा लेनी चाहिए। उनके इतने बड़े योगदान के लिए आज सिक्किम के हर स्कूल, गांव और शहर में उनकी जन्म जयंती को मनाया जाता है। देश विदेश से जुड़े किसी भी विषय पर अगर आप चाहते हैं कि the cord का एपिसोड बनाया जाए तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, या फिर आप ईमेल कर सकते हैं info at the rate the cord dot co dot in पर, जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया गया है।